नमस्कार मैं डॉक्टर जिते इंद्र पांडे आज चर्चा का विश्य है कंडीशनल्स और रिकर्शे उपयोगी प्रोग्राम्स लिखने के लिए हमें लगभग हमेशा कुछ कंडीशन्स को चेक करने की और एकॉडिंगली प्रोग्राम्स के बेहेवियर को बदलने की शमता की अवशकता होती है कंडीशनल स्टेट्मेंट्स यहां शमता देते हैं सबसे आसान इफ कंडीशनल स्टेट्मेंट है जिसे स्क्रीन पर दिखाया गया है पहली लाइन में पैरेंथिस के अंदर के एक्स्प्रेशन को कंडीशन कहा जाता है अगर यह condition true होती है तो ही brackets के अंदर के statement execute होते हैं अगर condition false है तो कुछ भी नहीं होता condition इस्क्रीन पर दिखाए गए किसी भी comparison operator को इस्तमाल करके लिखी जा सकती है यद्देपी ये सभी operations से शायद आप पहले से ही परिचत हैं लेकिन C programming language के syntax mathematical symbols से कुछ भिन होते हैं जैसे की equal to, not equal to और greater than equal to operators इसके अलावा कई बार हम comparison operator के बदले assignment operator का इस्तमाल कर लेते हैं जिसके कारण compilation के समय error आता है या जैसे उत्तर की अपेक्षा की गई थी वो उत्तर नहीं आता क्योंकि C programming language में equal to assignment operator होता है और equal to mathematical operator जिसे हम comparison operator कहते हैं उसे C में double equal to की तरह लिखा जाता है इसके अलावा C में यह दो operator भी नहीं होते हैं condition operator की दोनों तरफ एक ही तरह के variables होने चाहिए अगर आप integer की तुलना integer और doubles की तुलना double से करते हैं तभी यह काम करेगा string की तुलना करने के लिए एक विशेश तरीका है जिसकी चचा हम आगे के lectures में करेंगे अब बात करते हैं modulus operator की modulus operator integers और integer expression पर काम करता है इस operator का दो operand के बीच में इस्तमाल होता है तथा इसके इस्तमाल करने पर पहले operand को दूसरे operand से divide करने पर जो remainder आता है उसको प्रदिर्शित करता है इसे percentage चिन द्वारा दर्शाया जाता है इसका syntax बिलकुल under operator के समान ही है आईए अब एक उद्रहन के द्वारा divide और modulus operator के बीच में अंतर को समझें पहला operator integer division है तथा इसको इस्तमाल करने पर answer 2 आएगा दूसरा operator जो की modulus operator है जिसको इस्तमाल करने पर answer 1 आएगा क्योंकि 7 को 3 से divide करने पर एक remainder होता है modulus operator कई मामलों में आश्चरी जनक रूप से उपयोगी साबित होता है उधारल के लिए इसको इस्तमाल करके आप जान सकते हैं कि एक नंबर दूसरे द्वारा विभाजित है की नहीं यदि x modulus y 0 है तो x y द्वारा विभाजित है conditional execution का दूसरा form है alternative execution जिसमें दो संभावनाय या possibilities होती है और condition यह द्यदार्द करती है की कौन सा statement execute होगा इसका syntax इस प्रकार है इस quote को देखने से पता चलता है कि पहली line में जो statement है उसमें x और 2 के बीच में modulus operator है x को 2 से divide करने पर reminder अगर 0 आता है जो कि यह दर्शाता है की x एक even number है तो दूसरी line का statement execute हो जाएगा जो की x is even print कर देगा अगर यह condition false है यानि x को 2 से divide करने पर reminder 0 नहीं होता है तो तीसरी line में लिखे गए x statement के बाद वाला statement execute होता है जो की x is odd print कर देगा क्योंकि condition या तो true होगी या false दोनों स्थितियां एक साथ नहीं हो सकती अत्य है या तो print x is even statement execute होगा या print x is odd दोनों एक साथ नहीं हो सकती यदि आपको लगता है कि आप अक्सर संख्याओं की समानता या parity की जाच करना चाहते हैं जैसे कि evenness या oddness तो आप इस code को एक function में wrap कर सकते हैं अब आपके पास print parity नाम का एक function है जो आपके द्वारा provide किये जाने वाले किसी भी integer के लिए एक उचित संदेश प्रदर्शित करेगा main function में आप इस function को निम अनुसार call करेंगे हमेशा याद रखें कि जब आप कोई function को call करते हैं तो आपके द्वारा provide किये गए arguments के type को declare करने की अवशक्ता नहीं होती है C language खुद पता लगा सकती है कि वे किस type के हैं पत्र है C में ये code अमान्य होगा कभी कभी आप कई related conditions को check करना चाहते हैं और कई action में से एक को चुनना चाहते हैं ऐसा आप if और else की एक series को use करके कर सकते हैं ये chain आप जितना चाहें उतना extend हो सकती है उन्हें पढ़ने में असान बनाने का एक तरीका standard intention का उप्योग करना है जैसा कि इन उधारान में प्रदिशित किया गया है यदि आप सभी statements को braces का इस्तेमाल करके standard intention का पालन करेंगे तो आपके programming के दोरान syntax error की संभावना कम होती है और यदि आप syntax error करते भी हैं तो उन्हें अधिक तेजी से ढून सकते हैं chaining के अलावा आप एक function के भीतर दूसरे function की nesting भी कर सकते हैं हम पिछले उधारन की nesting करें तो वो कुछ इस तरह दिखेगा इस program को अगर आप गौर से देखें तो पाएंगे कि outer conditional में दो braces हैं पहले branch में एक simple output statement है लेकिन दूसरी branch में एक और if statement है जिसमें अपनी दो branches है इन दोनों ही branches में output statement है हाला कि वे conditional statement भी हो सकते थे वैसे तो intention को देखकर program के structure को समझने में आसानी होती है लेकिन फिर भी nested conditions को समझने में थोड़ा कठिनाई होती है अतहे अगर संभव हो तो nested conditions से बचना चाहिए अब हम बात करते हैं return statement की return statement आपको program के end तक पहुशने से पहले function के execution को terminate करने की शमता प्रदान करते हैं program में error condition को detect करने के लिए अक्सर इसका इस्तमाल किया जाता है इस program में print logarithm नाम का function को define किया गया है जो parameter की रूप में double type की एक variable को accept करता है सबसे पहले यह program यह check करता है कि क्या x की value 0 या उससे कम है अगर ऐसा है तो यह program एक error message डिस्प्ले करता है और return के मदद से function से exit कर लेता है ऐसा करते ही program का flow of execution वापस उसी जगह पर चला जाता है जहां पर यह function को call किया गया था return statement के बात के function के statement execute नहीं होते हैं अब हम बात करते हैं recursion की पिछले lecture में हमने जाना कि एक function दुआरा दूसरे function को भी call किया जा सकता है और हमने इसके कई उधारण देखे हैं इसके अतरिक एक function खुद को भी call कर सकता है programming के इस feature के दुआरा हम कई दिल्चस्प चीजों को अन्जाम दे सकते हैं उधारण के लिए इस function को देखे इस function का नाम countdown है और single integer को parameter के रूप में accept करता है अगर parameter 0 है तो इस function का output screen में blast off print कर देता है अन्य था यह program पहले जो parameter pass किया गया था उसे print करता है फिर pass किये गए parameter की value को decrement करता है उसके बाद यह function खुद को call करता है तथा decrement की गई value n-1 को इस function के argument की रूप में accept करता है क्या हो अगर screen में दिखाएगे function को call किया जाए count on function का execution n is equal to 3 के साथ शुरू होता है और चुकि n की value 0 नहीं है यह value 3 को output करता है और फिर so m को call करता है इसके पश्चात count on function का execution n is equal to 2 से शुरू होता है चुकि n की value भी 0 नहीं है इसलिए output screen पर 2 print होता है और उसके पश्चात function खुद को call करता है इसके बाद count on function का execution n is equal to 1 से शुरू होता है चुकि n की value फिर से 0 नहीं है इसलिए output screen पर 1 print करता है और उसके पश्चात function खुद को call करता है अब count on function का execution n is equal to 0 से शुरू होता है और चुकि n की value 0 है यहाँ blast off शब्द output करता है और फिर लोटता है screen का output कुछ इस प्रकार होगा आईए एक दूसरे उधारन के माद्यम से recursion का एक और उप्योग जानते हैं print new line function और print 3 line function को फिर से देखी यद्यपी ये function भी काम करेगा लेकिन अगर हम 2 new line या 106 new line प्रिंट करना चाहें तो इस code का उप्योग करना बहतर रिकल्प होगा यह program count on program के जैसा ही है जब तक n की value 0 से अधिक है यह program एक new line generate करता रहता है इसके पश्चात function खुद को call करता है और n-1 को argument लेते हुए फिर से new line generate करता है इस प्रकार program दुआरा generate की गई new line की संख्या 1 प्लस n-1 है जो की लगबाग n के बराबर है function की खुद को call करने की प्रक्रिया को recursion कहा जाता है और ऐसे functions को recursive function कहा जाता है अब हम बात करते हैं infinite recursion की पिछले unit के example में ध्यान देने योग की बात यह है कि जब भी function को recursively call किया जाता है तो argument की value x से decrement हो जाती है और तब अंत में जाकर 0 हो जाती है जब function आगे कोई भी recursive call किये बिना पूरा हो जाता है इसे base case कहा जाता है यदि कोई recursion कभी भी base case तक नहीं पहुँचता है तो यह function हमेशा के लिए recursive calls करता रहेगा और कभी terminate नहीं होगा इसको infinite recursion कहा जाता है और इसका उप्योग आम तौर पर एक अच्छा विजार नहीं माना जाता है अब हम बात करते हैं stack diagrams for recursive functions की पिछले lecture में हमने function call के दौरान किसी program की स्थिती को represent करने के लिए एक stack diagram का उप्योग किया था उसी प्रकार का diagram एक recursive function को interpret करना असान बना सकता है याद रखें कि हर बार जब एक function call किया जाता है यह है एक नया instance create करता है जिसमें function के local variable और parameters होते हैं जो figure countdown function के लिए एक stack diagram को प्रजशित करता है जिसमें n की value 3 है इसमें main function का एक और countdown function की चार instances है प्रते एक instance में parameter की value अलग है इस stack के bottom में जहां countdown function की n is equal to zero value प्रजशित किया गया है वो base case है इसके बाद your function recursive call नहीं करता इसलिए इसके बाद countdown function की कोई instance नहीं है main का instance खाली है क्योंकि main function में कोई parameters या local variables नहीं है तो आज की चर्चा को हम यहीं विराम देते हैं अगली lecture में हम चर्चा करेंगे fruitful function की यानि जो function कोई value return करते हैं धन्यवाद